Hello friends, welcome to my channel Bliss and Blooms. आज आपसे वेजिटेबल प्लांट्स के बारे में बात करेंगे और ये है मेरा लौकी का वाइन है, इसे बॉटल गार्ड भी कहते हैं। और ये मैंने एक बकेट में लगाया हुआ है। मेरी एक बकेट ख़राब हो गई थी, मैंने उसको पॉट की तरह यूज़ किया है। बकेट में बहुत अच्छा साइज़ मुझे मिल गया है इसमें, तो इसमें प्लांट की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी। और अभी इस समय फ्लावर्स आ रहे हैं इसमें और ये मेल फ्लावर्स हैं और इसमें जब तक फीमेल फ्लावर नहीं आएगा तो ये मेल फ्लावर्स बेकार हैं। और ये आपको इसमें ध्यान देना है कि इसमें जो भी नीचे से पत्ते आते हैं उनको आपको रिमूव करते रहना है, क्योंकि नीचे से जो भी लीव्स आएंगी वो मिट्टी के टच में आएंगी और वो फंगस क्रिएट होगा उससे। और ज़्यादातर क्या होता है, फंगस से ही प्लांट गल के ख़त्म हो जाता है और हमें रीज़न का पता ही नहीं चलता। तो इसमें आप इस बात का ध्यान रखें कि नीचे आपको पत्ते जो है वो नहीं रखने हैं और उनको रिमूव करते रहना है। और मिट्टी में हल्का सा फंजीसाइड आप दे सकते हैं ताकि अगर कोई भी फंगस वगैरह अगर क्रिएट हुआ हो तो वहीं के वहीं ख़त्म हो जाएगा और आपका प्लांट बहुत ही हेल्दी चलेगा। तो इसमें आपको जो ये जो मेन ब्रांच है, इसका मेन ब्रांच का जो टिप होता है, सबसे ऊपर जो टिप है उसको आप वहीं से कट कर दीजिए। तो जब आप मेन ब्रांच को कट करेंगे तो फिर वो साइड ब्रांचेज उसमें आने लगेंगी और फ्रूट हमेशा साइड ब्रांचेस पे ही आता है, मेन ब्रांच पे नहीं आता है। और मेन ब्रांच कट करने से और ज़्यादा ब्रांचेस आएंगी और उसमें अच्छी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होगी। तो जब भी आठ दस पत्ते हो जाएं तो आप उसको पिंच कर दीजिए। और ये मेरा एक और लौकी का प्लांट है और इसमें भी अभी इस समय फ्लावर्स आ रहे हैं, मेल फ्लावर्स हैं ये। और ये इसमें रात में फ्लावर्स खिलते हैं, दिन में स्पेंड हो जाते हैं। तो जब भी आपको फीमेल फ्लावर इसमें दिखे तो उसको पॉलिनेट कीजिए ताकि फ्लावर जो है वो ड्रॉप ना हो। और ये है मेरा ककम्बर का प्लांट, खीरा है ये। और इसमें अभी इस समय देखिए इसमें फीमेल फ्लावर है, इसमें पीछे फ्रूट बना हुआ है। तो फीमेल फ्लावर वो होता है जिसमें पीछे से फ्रूट आपको दिखाई दे, वो फीमेल फ्लावर है। और जो बिना फ्रूट के जो फ्लावर होता है वो मेल फ्लावर होता है। तो आपको इसमें दो फ्लावर एक ही टाइम पे चाहिए, एक मेल फ्लावर और एक फीमेल फ्लावर। तो ये जो इसमें फ्रूट वाला फ्लावर है इसको आपको नॉर्मल फ्लावर से पॉलिनेट करना है। और इसके लिए आपको एक एयरबड चाहिए। एयरबड लेंगे आप और उसको जो नॉर्मल वाला फ्लावर है उसको इसमें प्लांट में देखिए कहाँ पर लगा है और वहीं लगे हुए फ्लावर में ही आपको उसको बड ले करके और एयरबड से और हल्का सा आपको रब करना है।
इस तरीके से आप इसको हल्का सा इसके बीच में जो पॉलन होता है उसमें आप रब करें और फिर आप अपने जो फीमेल फ्लावर है उसमें उसी बड को टच करके उसको भी रब करें। तो इससे क्या होगा कि आप इस तरीके से करेंगे तो ये पॉलिनेट हो जाएगा और फ्लावर जो है वो आगे जो है ग्रो करेगा। और ये है बीन्स। बीन्स में भी इस समय देखिए ये ग्वार की फली है, इसमें अभी फ्लावरिंग हो रही है और फ्रूट भी बना हुआ है नीचे। इसमें भी बीन्स बन रही हैं अच्छी खासी। तो इसमें भी, ये भी मैंने सीड से लगाया है और ये भी बहुत इजीली ग्रो कर जाता है। छोटे से पॉट में ही इसको मैंने लगाया है और इसमें ढेरों फलियाँ आती हैं, इसको आप घर में लगाइए। और इन पौधों पर आप नीम ऑयल और डिश वॉश का स्प्रे करते रहें क्योंकि सब्जियों पर कीड़े बहुत आते हैं, फ्लाइज़ वगैरह बहुत आती हैं और उनसे बचाने के लिए ये सारे पत्ते खा जाते हैं, तो उनको आपको स्प्रे करते रहना है जिससे आपका प्लांट जो है वो बचा रहे। पत्ते होंगे तभी प्लांट फोटोसिंथेसिस करेगा और आपका प्लांट बचा रहेगा। ये है कैप्सिकम और इसमें भी इस समय देखिए बहुत अच्छी फ्रूटिंग हो रही है और इसमें फ्लावर्स अभी भी ढेरों फ्लावर्स लगे हुए हैं और वही बहुत जल्दी जल्दी फ्रूट में कन्वर्ट हो रहे हैं। और इसमें आपको अपने जो वेजिटेबल प्लांट्स हैं उनमें हर पंद्रह दिन में आप कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र ज़रूर दें क्योंकि इनको हैवी फ़ीड चाहिए होता है। तो सरसों की खली लिक्विड मैन्योर में दे सकते हैं, गोबर का जो उपला होता है उसको भी आप लिक्विड खाद बना करके दे सकते हैं। So thank you so much, happy gardening.